हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो के अंदर हम कवर करने वाले हैं f1 से F12 तक की जो शॉर्टकट की होती है उसमें से हमने जो लास्ट वीडियो में कवर किया था f1 से F6 shortcut की कवर करी थी, बट इस वीडियो के अंदर हम F7 से F12 तक की जितनी भी शॉर्टकट कीज हम यूज़ कर सकते हैं वो आज इस वीडियो में हम सीखेंगे। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहली शॉर्टकट की आती है F7 shortcut की, जिसका हम बेसिकली यूज़ करते हैं स्पेलिंग चेक करने में, यानी Spell Checker. इसका यूज़ कैसे होता है, यहाँ पर आप देखिए एक साइड करेक्ट स्पेलिंग लिखी हुई है और एक साइड रॉन्ग स्पेलिंग लिखी हुई है। अगर मैं इसको पूरे सेलेक्ट करके, इस रेंज को मैं पूरी सेलेक्ट करके F7 जब मैं प्रेस करूँगा तो आप देखिए ये मुझे यहाँ पे पॉपअप दे रहा है, spell check complete, you are good to go, मतलब इसके अंदर कोई भी करेक्शन रिक्वायरमेंट नहीं है। अब नेक्स्ट करते हैं, रॉन्ग वाले पे मैंने पूरा सेलेक्ट करा। अब F7 मैं दोबारा यहाँ पर प्रेस करूँगा जैसी, तो यहाँ पर देखिए मुझे प्रॉम्प्ट कर रहा है कि आपने जो लिखा है वो ये लिखा है और नीचे इसकी करेक्ट स्पेलिंग ये है, या आप इसकी जगह ये भी सेलेक्ट कर सकते हैं। सजेशन देता है कि ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं। पहले वाले को मैं चेंज कर देता हूँ, कंडीशनर की स्पेलिंग ठीक करता हूँ, चेंज कर दिया, जीन्स की स्पेलिंग ठीक, laptop की स्पेलिंग ठीक, तो सबकी स्पेलिंग यहाँ से ठीक कर दी और यहाँ पे आ गया गुड टू गो, मतलब सारी स्पेलिंग मेरी ठीक हो चुकी है। तो F7 का आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट शॉर्टकट की आती है F8 shortcut की, जिसका हम यूज़ करते हैं बेसिकली Selection को एक्सटेंड करने में। आप बेसिकली Selection को एक्सटेंड कैसे करते हैं, अभी आप देखिए। सबसे पहले नेम पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पूरी रेंज सेलेक्ट करनी है, तो शिफ्ट के साथ आप ये सेलेक्ट करते हैं। तो इसके जो है यानी कि इसका जो अपोजिट है, यानी कि इसके साथ जो एक तरीके से इसके जैसा काम करता है वो F8 काम करता है। जैसे आप F8 press करेंगे तो नीचे देखिए क्या लिखा गया, Extend Selection. तो अब आपको शिफ्ट प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है, एक बार आपने F8 press कर दिया, अब आप सेलेक्ट करेंगे तो रेंज एक्सटेंड होती रहेगी, आपको बार बार सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, शिफ्ट प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है। आपने एक बार F8 press करा तो आपकी शिफ्ट जो Selection है वो एक्सटेंड हो जाएगी। दोबारा F8 press करेंगे तो नॉर्मल हो गई। तो नेक्स्ट आता है शॉर्टकट की शिफ्ट F8। अगर आपको मल्टीपल सेल सेलेक्ट करने होते हैं तो वहां पर आप कंट्रोल बटन का यूज करते हैं, बट उस केस में आप शिफ्ट F8 भी यूज कर सकते हैं। F8 कैसे, देखिए मैंने शिफ्ट F8 दबाया तो यहाँ पर देखिए नीचे लिखा गया ऐड टू Selection. अब यानी कि मुझे दूसरा भी सेलेक्ट करना है तो मैं दूसरा भी कर सकता हूँ। तो देखिए दूसरा भी सेलेक्ट हो गया। अब इसको कंट्रोल सी करूँ या एक्स करूँ तो दोनों मल्टीपल मेरे सेलेक्ट हो गए हैं। नेक्स्ट शॉर्टकट की आती है ऑल्ट F8। Alt F8 का बेसिकली यूज होता है मैक्रो को रन करने के लिए। जब भी हम मैक्रो रन करते हैं तो ऑल्ट F8 का यूज करते हैं।
देखिए मैं यहाँ पे ऑल्ट एफ एट प्रेस कर रहा हूँ तो यहाँ पे मैक्रो विंडो ओपन होगी। जो जो आपने मैक्रो बना रखे होंगे उसकी लिस्ट यहाँ से आ जाएगी और यहाँ से आप रन एडिट कुछ करना चाहे कर सकते हैं। नेक्स्ट शॉर्टकट की आती है कंट्रोल एफ नाइन। तो बेसिकली कंट्रोल एफ नाइन का यूज होता है विंडो को मिनिमाइज करने के लिए। अगर excel शीट आपकी ओपन है उसको आप मिनिमाइज करना चाहते हैं, कंट्रोल एफ नाइन आप प्रेस करिए, आपकी विंडो मिनिमाइज हो जाएगी। दोबारा आप ओपन यहीं से कर सकते हैं। देखिए यहाँ से दोबारा ओपन हो गई है। नेक्स्ट शॉर्टकट की आती है कंट्रोल एफ टेन, यानी कंट्रोल एफ टेन जब आप प्रेस करेंगे तो आपकी जो excel है वो श्रिंक हो जाएगी। कैसे देखिए, कंट्रोल एफ टेन प्रेस करा, आपकी जो excel की विंडो है वो श्रिंक हो गई। दोबारा कंट्रोल एफ टेन प्रेस करूंगा तो जो excel की विंडो है दोबारा नॉर्मल साइज में आ जाएगी। नेक्स्ट आता है shortcut key alt F ten. Alt F ten का बेसिकली यूज होता है किसी भी Selection को, यानी कि किसी भी चार्ट को, इमेज को हाइड करने के लिए आप ऑल्ट एफ टेन का यूज कर सकते हैं। देखिए कैसे, मैंने चार्ट को सेलेक्ट करा, ऑल्ट एफ टेन जब प्रेस करूंगा, मैंने कंट्रोल प्रेस कर दिया, ऑल्ट एफ टेन जब प्रेस करूंगा तो देखिए यहां पर लिखा गया Selection. अब यहां से आप अगर शो ऑल करना चाहते हैं या हाइड ऑल करना चाहते हैं, जैसे मैं हाइड ऑल कर देता हूं तो यहाँ पर सब कुछ हाइड हो गया। शो ऑल करूंगा तो शो ऑल हो गया। अगर आप एक एक करके करना चाहते हैं तो यहाँ पर भी आप उसको एक एक करके कर सकते हैं। तो ऑल्ट एफ टेन से Selection वाली विंडो ओपन होती है जिससे आप हाइड अनहाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है एफ इलेवन शॉर्टकट की। गाइज मैं आपको पहले बता चुका हूं, ऑल्ट एफ इलेवन जब डायरेक्टली आप प्रेस करते हैं रेंज को सेलेक्ट करके, देखिए मैंने रेंज को सेलेक्ट करा, ऑल्ट एफ इलेवन जैसे ही प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपका चार्ट प्रिपेयर हो जाएगा सेम शीट पर। ध्यान रखिएगा मैंने बोला सेम शीट पर, बट जैसे ही आप सिंपल एफ इलेवन प्रेस करेंगे तो आपका न्यू शीट पर एक चार्ट ओपन हो जाएगा, नहीं चार्ट वाली ये excel शीट ओपन हो जाएगी। अभी मैं इसको कर देता हूँ डिलीट। तो यानी F11 use होता है किसी भी रेंज का चार्ट क्रिएट करने में न्यू शीट पर। नेक्स्ट शॉर्टकट की आती है ऑल्ट F11। ऑल्ट F11 का बेसिकली यूज होता है VBA वाली शीट को ओपन करने में। देखिए ऑल्ट F11 मैंने प्रेस करा, यहाँ पे VBA वाली विंडो पूरी ओपन हो गई है। यहाँ से आप जो भी कोडिंग करना चाहे कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है शिफ्ट F11। शिफ्ट F11 का यूज होता है किसी भी शीट को शीट के आगे या पीछे न्यू शीट ऐड करने के लिए। देखिए मैंने यहाँ पर शिफ्ट F11 जैसे ही प्रेस करूंगा, नीचे देखिए यहाँ पर शीट कोई ऐड नहीं है। जैसे ही शिफ्ट F11 प्रेस करा, एक शीट यहाँ पर ऐड हो गई। तो यानी शिफ्ट F11 का आप यूज करते हैं किसी भी शीट को ऐड करने के लिए। नेक्स्ट आता है F12। F12 का यूज होता है सेव एज करने के लिए, यानी कि कभी कभी भी वर्कबुक को आप सेव एज करना चाहते हैं, यानी उसका नाम चेंज करके या न्यू आपने ओपन करके पर्टिकुलर जगह सेव करना चाहते हैं तो आप F12 प्रेस कर सकते हैं। तो सेव एज वाला ऑप्शन आपको यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो जाएगा। यानी F12 कहाँ काम आता है, सेव एज ऑप्शन पर।
अगर आप डायरेक्टली सिंपली सेव करना चाहते हैं तो आप शिफ्ट 12 प्रेस कर सकते हैं। शिफ्ट 12 जब आप प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पर डायरेक्टली मेरी यहाँ पर विंडो जो excel शीट है वो सेव हो जाएगी। यानी शिफ्ट F12 बेसिकली का काम आता है डायरेक्टली excel को सेव करने के लिए। नेक्स्ट आता है कंट्रोल F12। कंट्रोल F12 किस काम आता है? अगर आप कोई भी एग्जिस्टिंग वर्कबुक अगर आप ओपन करना चाहते हैं, डेस्कटॉप पे रखी है या आपके computer फाइल में रखी है, अगर आप उसको ओपन करना चाहते हैं, देखिए मैं यहाँ पे कंट्रोल F12 दबा रहा हूँ तो यहाँ पर मुझे प्रॉम्प्ट दे रहा है आप कौन सी वाली जो है excel फाइल ओपन करना चाहते हैं, तो आप उसको क्लिक करके जब ओपन करेंगे तो वो वाली excel फाइल आपकी ओपन हो जाएगी। यानी कोई भी एग्जिस्टिंग वर्कबुक को अगर आप ओपन करना चाहते हैं वहां पे कंट्रोल F12 आप यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं कंट्रोल शिफ्ट F12। अगर आप Print कमांड देना चाहते हैं तो ये एडवांस शॉर्टकट की है। कैसे? कंट्रोल शिफ्ट F12 जब आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपकी Print कमांड ओपन हो जाएगी और यहाँ से आप Print दे सकते हैं। होप सो ये सारी Shortcut Keys जो मैंने समझाई आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो गाइस वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।